नमस्कार, मेरा नाम Mayank Shekhar है और मैं एक pouch packing machine बनाने की कंपनी का संचालन करता हूँ। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक वीडियो सीरीज जिसका शीर्षक है Cup Filler Ka Agla Sach। Cup Filler Ka Agla Sach। इस वीडियो सीरीज में मैं कई सारे वीडियोस एक के बाद एक पोस्ट करूँगा जिसके अंदर की मैं बात करूँगा Cup Fillers के बारे में, जो कि एक फिलिंग सिस्टम है, pouch packing machine में इस्तेमाल होते हैं, बहुत एक्सटेंसिवली इस्तेमाल होते हैं इंडिया के अंदर। और इसके अंदर बहुत सारी ऐसी मिथ्याएँ हैं जो कि चले जा रही हैं इंडस्ट्री में। ना कोई मैन्युफैक्चरर उसकी बात कर रहा है, कस्टमर्स वो गलत सिस्टम खरीद लेते हैं और फिर उसके बाद पछताते हैं और फिर देख कहते हैं कि जी अब हमने क्या करना चाहिए। तो इन सारी प्रॉब्लम्स को मैंने इकट्ठा करके एक वीडियो सीरीज बनाई है जिसका कि टाइटल है Cup Filler Ka Agla Sach। और ये इस वीडियो सीरीज का पहला वीडियो है, PART1 वीडियो है, जिसका टाइटल है Weight of the chain versus the weight of individual pouch। तो आइए अब इसके अंदर इस कंटेंट की तरफ आगे रुख करते हैं और मैं आपको बिना विलंब किए इसके बारे में डिटेल में बताऊँगा। तो अब मैं अपनी स्क्रीन को छोटा कर लेता हूँ और छोटा करके आपको लिख के बताऊँगा कि क्या-क्या करना, अ, हमारा डिस्कशन होगा इसके बारे में। ओके, जो, अ, जब ये अगर मैं बात करूँ, अ, पाउचेस की, तो जो Cup Filler पैकिंग की मशीनें होती हैं या कोई भी फुल ऑटोमेटिक Packing Machine होती है, वो अपने पाउचेस निकालती है लड़ी में। तो यहाँ पे मैंने आपको 1 2 3 4 5 पैकेट की एक लड़ी बनाता हूँ मैं। ये देखिए, 2 3 4 और ये 5, ये मेरी पाउच की लड़ी बन गई। यानी कि ये मेरा पहला पाउच है, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। इस पैकिंग के अंदर हमने एग्जाम्पल के लिए लिया है एक 10 ग्राम का पैकेट। एक सेकेंड, मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूं ताकि मैं आगे लिख पाऊं इसमें। तो ये हमने किया है 10 ग्राम का काजू का पैकिंग। काजू जो है एक बड़ा महँगा प्रोडक्ट होता है और इसके अंदर वेट की एक्यूरेसी होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस, इस, अ, एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको दिखाऊँगा कि ये क्या चीज़ है। अब आप देखिए, पहले पैकेट का जब मैंने वजन किया वो आया 10 ग्राम का। दूसरे पैकेट का मैंने वजन किया वो आया 8 ग्राम। तीसरे पैकेट का बना 12 ग्राम। चौथे पैकेट का बना छह ग्राम और पाँचवें पैकेट का बना चौदह ग्राम। ये मैंने पाँच पैकेट की लड़ी ली है अभी, ठीक है। अब मैं अगर इनके वजन का टोटल करूँ, दस जमा आठ जमा बारह जमा छ जमा चौदह, तो इसका टोटल कितना हुआ? दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह और बारह तीस, और ये हो गए बीस जुड़ के पचास ग्राम। देखिए, देखने में तो बहुत बढ़िया लग रहा है कि जी मेरी दस ग्राम की लड़ी थी, अब मैंने पाँच पैकेट बनाए हैं, पचास ग्राम आ गया। अब मैन्युफैक्चरर ने बोला कि जी देखो मेरा तो, मैं तो आपको लड़ी का वजन बराबर दे दूँगा और दो चार ग्राम का लड़ी, पाँच ग्राम का लड़ी के वेट में फर्क आएगा। अब कस्टमर कहता है ठीक है जी, उसको तो मालूम ही नहीं। अब उसने क्या किया, उसने देखा कि जी मेरा individual पैकेट का वजन दस ग्राम है, टोटल लड़ी का पचास ग्राम आ गया, बावन आ गया, तिरपन आ गया, चलता है मेरा को तो मेरी एक्यूरेसी सही आ गई है। मगर देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, ये एक वेट अगर मैं individual pouch की बात करूँ आठ ग्राम, और अगला वाला आप देखिए जो प्रॉब्लम वाला एरिया है मेरा वो है छः ग्राम और ये है चौदह ग्राम। अब अगर मैं इसकी आठ ग्राम की बात करूँ तो इसके अंदर मेरा मेरा कम वजन मिला, किसको? मेरे ग्राहक को, उसको कम वजन मिला। छह ग्राम के अंदर भी उसको कम वजन मिला, और ये वाले में जो आप हैं आपके बिजनेस को नुकसान हो गया। अब ग्राहक को नुकसान हो गया मतलब क्या कि अगर जब आप बेचते हैं तो आप एक लड़ी तो नहीं बेचते, आप एक ओके ठीक है, एक दुकानदार को हमने लड़ी बेची, बट जो कंज्यूमर है वो तो individual pouch खरीद रहा है। अब इंडिविजुअल ग्राहक को वजन कम मिला और इसके ना काफी सीरियस इम्प्लीकेशन होते हैं। अगर हम वेट्स एंड मेजर्स की बात करें, सरकारी मानक हैं जो कि वेट्स एंड मेजर्स डिपार्टमेंट जो है, weights and measures, one minute sorry, weights and measures जो डिपार्टमेंट है ये इसके मानक डिसाइड करता है। अब आप इतना कम वजन देंगे और कहीं पे आपकी अगर चेकिंग हो गई, कहीं फील्ड में आपका माल किसी दुकान के ऊपर रिमोट एरिया के अंदर पड़ा है, वहाँ पे छापा पड़ा, तो आपको इसका बहुत ज्यादा हर्जाना पड़ना पड़ सकता है। और अगर आप इस वेट को एडजस्ट करने के लिए आप अपनी एवरेज बढ़ाना चाहेंगे कि यार मेरा कम ना जाए, तो ये जो है जो चौदह ग्राम वाला है ना, ये पैकेट का वजन और बढ़ जाएगा। यानी कि अगर मैं नीचे की सेटिंग, अपने Cup Filler की सेटिंग ऐसी करूँ कि मेरा कम से कम वजन 10 ग्राम आए, ठीक है। अभी क्या हो रहा है, अभी हमारा कम से कम आ रहा है 6 ग्राम और मैक्सिमम आ रहा है हमारा 14 ग्राम। तो अगर मैं ऐसी सेटिंग करूँ कि इसको 4 ग्राम इधर बढ़ा देता हूँ तो मेरा 10 ग्राम मिनिमम हो जाएगा, तो मेरा यहाँ पे भी 4 ग्राम बढ़ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये 18 ग्राम हो जाएगा। तो एवरेज तो मेरी मिनिमम वाला वेट तो मेरा क्वालिफाई कर जाएगा, मगर मेरा मैक्सिमम वेट जो है, जो 18 ग्राम है, ये मेरा बहुत ज्यादा चला जाएगा। इससे क्या होगा, मेरे को बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। तो ये जो वेट का वेरिएशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है समझना। और Cup Filler के अंदर जैसे जितने भी एक्सपेंसिव आइटमें होती हैं, खास तौर से ड्राई फ्रूट हो गए या जो भी एक्सपेंसिव आइटमें हैं, उनके अंदर ये वेट का वेरिएशन इतना ज़्यादा हो जाता है कि हमारा बिजनेस जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान में आ जाता है। तो ये रही हमारी ये लड़ी का वजन हमारे को सिर्फ नहीं देखना है, हमारे को देखना है individual pouch का भी वेट। तो आशा करता हूँ ये आप कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे को सिर्फ लड़ी के वजन पे नहीं, individual pouch के वेट पर और उसकी जो वेरिएशन है, ये जो वेरिएशन है, इसके ऊपर भी हमारे को ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो यदि आप हमारे से संपर्क करना चाहते हैं तो आप हमारे से फ़ोन, ईमेल और व्हाट्सएप से जुड़, जुड़ सकते हैं। आपको हमारा जो ये वीडियो मैंने आपको पोस्ट किया है ये पसंद आए तो हमारी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुँच पाए और जो लोग इसके जानकारी के अभाव में ऐसा डिसीजन ले लेते हैं वो ना लें। मैं, मैं आपसे, आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आपकी कोई ऐसी प्रॉब्लम है, समस्या है, तो हमारी सेल्स टीम से संपर्क करें। हमारी कंपनी का नाम है Shekhar Sun Technologies. One moment, I will write it here on the screen ताकि आप जो है उसको देख पाएँ। ये थोड़ा सा मेरे को ये नए नए उपकरण आ गए हैं, इनके अंदर इस्तेमाल करना अभी पूरी तरह से आया नहीं है, बट एनीवेज मेरी कंपनी का नाम है Shekhar Sun Technologies LLP और हमारी जो ईमेल आईडी है वो है sales, S A L E S, at the rate munky dot in और हमारा जो वेबसाइट है वो है W W W dot munky.in और आप हमारे से व्हाट्सएप पे भी बात कर सकते हैं, ईमेल, फ़ोन पे, फ़ोन भी कॉल कर सकते हैं। और हमारा फ़ोन नंबर है nine five triple nine one nine double four two. तो हमारे वेबसाइट पे फ़ोन से और ईमेल से आप हमारे से जुड़ सकते हैं। हमारी चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि नए-नए जो वीडियोस मैं बनाता हूँ वो आप तक पहुँच पाएँ। तो इस वीडियो के बाद अगले कुछ समय के अंदर आपके पास इसका PART2 भी आएगा, उसको भी देखिए और समझिए कि आपकी एप्लीकेशन में इसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।